दोस्तों ipl जैसे जैसे बढ़ता जा रहा है ये वाला सीज़न, वैसे वैसे इसका रोमांच भी बढ़ता जा रहा है। अब हर एक match में अलग ही रोमांच देखने को मिला है। संडे से जब से match नाइट राइडर्स और जीटी के बीच में ख़त्म हुआ है, तब से हर match में कुछ ना कुछ अलग रोमांच देखने को मिला है। क्योंकि ipl का कुछ ऐसा ही लीग है, ipl की लीग में ऐसा ही हमेशा देखने को मिलता है कि हर match में कुछ अलग ही देखने को मिलता है और हर 3-4 दिनों में कुछ अलग ही टैलेंट नजर आया है, एक नया हीरो निकल के आया है सामने। दोस्तों इस वीडियो में हम बात करेंगे पंजाब किंग्स और गुजरात टाइटंस के match के बारे में, जो आज मोहाली में खेला जाएगा। हम इन दोनों टीमों के आपको प्लेइंग 11 के बारे में बताएंगे और ये भी बताएंगे इन दोनों टीमों में कौन सा प्लेयर जो इम्पैक्ट डालेगा और कौन सा प्लेयर आज चलेगा या फिर नहीं चलेगा। अगर आप भी कोई फैंटेसी लीग खेलते हैं, अगर आप भी अपना कोई प्लेइंग 11 क्रिएट करते हैं, तो इस वीडियो को देखने के बाद आपकी बहुत ज़्यादा मदद होगी। और हम आपको ये भी बताएंगे अपने प्लेइंग 11 में आप कैप्टन और वाइस कैप्टन किसे बनाएं, जिससे कि आपको अपने लीग में जीतने से मदद मिलेगी। दोस्तों पंजाब किंग्स के बारे में बात करते हैं। पंजाब किंग्स का मिडल ऑर्डर थोड़ा वीक हो गया है, क्योंकि हमने कुछ मैचेस में देखा है अगर शिखर धवन चलते हैं, शिखर धवन एक बड़ा स्कोर खड़ा कर देते हैं, लेकिन बीच में उनका मिडल ऑर्डर कोई नहीं है जिस पे भरोसा किया जा सके। जितेश शर्मा को भी स्टार्ट मिल जाता है, लेकिन वो लंबी पारी नहीं खेल पा रहे हैं। सिर्फ धवन पे ही पूरा पंजाब किंग्स का मिडल ऑर्डर, टॉप ऑर्डर सब डिपेंड करता है। सारी बैटिंग धवन के ऊपर ही डिपेंड करती है। अगर जिस दिन धवन नहीं चलेंगे तो इनका बैटिंग ऑर्डर भी और भी ज़्यादा ख़राब हो जाएगा। जैसे कि पिछले match में हमने देखा 100 रन तो सिर्फ अकेले धवन ने मारे थे 140 रन में से। तो बहुत चीज़ें देखने वाली बात होती है पंजाब किंग्स में। लेकिन पंजाब किंग्स के लिए एक बड़ी खुशखबरी की बात यह है कि लिविंगस्टन अब पूरी तरह से ठीक हो चुके हैं, अब वो प्लेइंग 11 का हिस्सा बनेंगे, तो मैथ्यू शॉर्ट की जगह वो खेलेंगे। तो इस कदर होगी पंजाब किंग्स की प्लेइंग 11। प्रभसिमरन करेंगे धवन के साथ ओपनिंग, क्योंकि दोनों की ओपनिंग अच्छी जाती है और प्रभसिमरन भी अच्छे फॉर्म में चल रहे हैं और धवन भी बहुत बेहतरीन फॉर्म में चल रहे हैं और फिलहाल ऑरेंज कैप धवन के पास है। फिर तीसरे नंबर पे लिविंगस्टन आएंगे। लिविंगस्टन के आने के बाद पंजाब का मिडल ऑर्डर थोड़ा स्ट्रांग हो जाएगा, क्योंकि लिविंगस्टन बहुत ही अच्छे बैट्समैन है T20 के और लंबे लंबे छक्के मारते हैं। फिर उनके बाद जितेश शर्मा आएंगे। जितेश शर्मा भी अच्छे फॉर्म से चल रहे हैं और रन मार लेते हैं, लेकिन वो लंबे स्कोर में नहीं आते। फिर उनके बाद ऑलराउंडर आ जाते हैं, सैम करन आते हैं। सैम करन भी अच्छा खेलते हैं और बैटिंग या बॉलिंग दोनों अच्छा करते हैं, क्योंकि पंजाब के लिए सबसे महंगे खिलाड़ी हैं वो। इस बार पंजाब किंग्स ने सैम करन को सबसे महंगा ऑक्शन में खरीदा है। फिर सिकंदर रजा आएंगे। सिकंदर रजा भी बैटिंग के साथ साथ बॉलिंग में भी अपना योगदान दे देते हैं। और फिर उसके बाद शाहरुख खान आएंगे। शाहरुख खान बहुत नीचे आते हैं, इसीलिए अभी तक उनको कुछ साबित करने का मौका नहीं मिला, लेकिन पिछला match में वो खेल सकते थे, क्योंकि पिछला match बहुत ही ज़्यादा टाइम था उनके पास, धवन के साथ एक पार्टनरशिप बिल्ड कर सकते थे। फिर हरप्रीत बरार आएंगे, फिर राहुल चहर आएंगे जो लेग स्पिन डालते हैं और बॉलिंग संभालते हैं। नेथन एलिस की जगह मेरे को लग रहा है इस ipl में पहली बार रबाडा खेलेंगे पंजाब किंग्स की तरफ से, क्योंकि रबाडा पूरी तरह से अब फिट है और वापस आ चुके हैं और रबाडा अगर आ गए फिट हैं तो प्लेइंग 11 में खेलने से उन्हें कोई नहीं रोक सकता। फिर मोहित राठी है जो उनके डोमेस्टिक टैलेंट है। दोस्तों ये थी प्लेइंग 11 पंजाब किंग्स की। पंजाब किंग्स की जो मिडल ऑर्डर थोड़ा वीक है, पंजाब किंग्स को अपने मिडल ऑर्डर पे ध्यान देना पड़ेगा, तभी वो आगे इस ipl में खेल पाएंगे लंबी पारी। और क्योंकि एक मिडल ऑर्डर कोई डिपेंडेंट बल्लेबाज हो जाए, जैसे कि लिविंगस्टन है, लिविंगस्टन के आने के बाद अब पंजाब किंग्स थोड़ा बैलेंस हो जाएगी। अब बात करते हैं गुजरात टाइटंस के बारे में। गुजरात टाइटंस अपना पहला match तो हार गई और वही एपिक match था, वो तो आपने देखा ही होगा ना, रिंकू सिंह ने जो 5 छक्के मारे थे लास्ट के ओवर में। तो गुजरात टाइटंस की तो पूरी बैलेंस टीम है, हर कोई इसमें कंट्रीब्यूट कर रहा है, हर कोई इसमें अपना जो उसका दे रखा है उसकी जगह वो उसको पता है, वो अपनी बैटिंग या बॉलिंग में अपनी पूरी कोशिश कर देता है। तो गुजरात टाइटंस का जो पिछला match था तो वो पूरी टीम सही है, लेकिन इनका तो वो लक साथ नहीं दिया। पिछले में तो किसी ने नहीं सोचा होगा लास्ट ओवर में 29 रन पड़ जाएं। तो गुजरात टाइटंस का जो प्लेइंग 11 हुआ ये रहा, उनमें कोई चेंजेस नहीं होंगे, बस पांड्या वापस आ जाएंगे। तो शाह करेंगे गिल के साथ ओपनिंग, गिल भी अच्छे फॉर्म में है और रिद्धेमान शाह भी 20, 30, 40 रन बना देते हैं और एक स्टार्ट मिल जाता है। फिर साई सुदर्शन आएंगे जो बैक टू बैक 2 मैचेस में हाफ सेंचुरी जमा चुके हैं और अच्छा यंग टैलेंट है, तो तीसरे नंबर पर वो खेलेंगे। फिर हार्दिक पांड्या आ जाएंगे। अब हार्दिक पांड्या भी अभी फॉर्म से बहुत ज़्यादा सही नहीं चल रहा T20 में, तो हार्दिक पांड्या चौथे नंबर पर खेलेंगे। फिर विजय शंकर है, विजय शंकर का पिछला match बहुत अच्छा गया था, मतलब अपने करियर की उन्होंने बेस्ट इनिंग खेली ipl की। फिर डेविड मिलर आएंगे, डेविड मिलर फिनिशर के तौर पे अच्छा खेलते हैं, इनके पास 2 फिनिशर हैं, डेविड मिलर, फिर उसके बाद आएंगे राहुल तेवटिया, राहुल तेवटिया भी अच्छे फिनिशर हैं। फिर राशिद खान है, राशिद खान भी रन मार लेते हैं जब ज़रूरत पड़ती है और विकेट तो निकाल लेते ही हैं, और जब भी विकेट की ज़रूरत होती है गुजरात टाइटंस को तो राशिद खान निकाल के दे देते हैं। फिर अलजारी जोसेफ आएंगे, अलजारी जोसेफ के बाद में स्पीड है, बाउंस है, तो मोहाली की पिच में ना उनको बहुत ज़्यादा मदद मिलने वाली है। फिर मोहम्मद शमी आएंगे, मोहम्मद शमी के लिए भी मोहाली का पिच अच्छा रहेगा क्योंकि ना वो स्टार्टिंग में पावर प्ले में विकेट निकाल के दे देते हैं। फिर यश दयाल आएंगे, यश दयाल को कौन भूल सकता है जो लास्ट ओवर में 29 रन खा लिए थे। फिर इंपैक्ट प्लेयर में साई सुदर्शन की जगह जोश लिटल खेलेंगे, वो भी अच्छी बॉलिंग डालते हैं, रन कम देते हैं, विकेट निकाल लेते हैं। तो ये रहा हम दोनों टीमों की प्लेइंग 11 के बारे में। अगर आपके जो प्लेइंग 11 आप करोगे तो आप इसी में से चूज़ करना। अब हम आपको बताते हैं कि इन दोनों टीमों में से अगर आप प्लेइंग 11 आप बनाओगे तो उसमें कैप्टन अपना और वाइस कैप्टन कौन रखोगे, क्योंकि कैप्टन और वाइस कैप्टन का ही सबसे ज़्यादा मेन रोल होता है। अगर आपके लीग में कैप्टन और वाइस कैप्टन अच्छा परफॉर्म नहीं करता है तो आप विनिंग जोन से भी बाहर निकल सकते हो, इसीलिए कैप्टन और वाइस कैप्टन का अच्छा खेलना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। दोस्तों जैसे कि मोहाली के पिच ना बैटिंग पिच ज़्यादा होती है, तो इसीलिए आप किसी बैट्समैन को या फिर ओपनर को आप अपना कैप्टन या वाइस कैप्टन बना सकते हैं। आप शिखर धवन को अपना कैप्टन या वाइस कैप्टन बना सकते हैं या फिर गिल को बना सकते हैं। और एक ऑलराउंडर आप ले सकते हैं शंकर। शंकर अभी बॉलिंग तो नहीं कर रहे फिलहाल, लेकिन उन्होंने बैटिंग अच्छी कर रहे हैं, अभी फॉर्म में चल रहे हैं। तो हम कैप्टन और वाइस कैप्टन में ये भी देखते हैं कि कौन फॉर्म में चल रहा है कौन नहीं चल रहा है। तो यही 3 प्लेयर हैं जो इस बार आपको इम्पैक्ट डालेंगे और आपको इस ग्रैंड लीग भी जितवा सकते हैं ये। दोस्तों अगर आपको हमारी वीडियो देखने से कुछ सीखने को मिला तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब भी कर दें।